तो हे दोस्तों कैसे आप लोग आपका स्वागत है हिंदी में सीखो यूटूब चैनल पर दोस्तों आज का वीडियो काफी कमाल का होने वाला है आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी अप्लिकेशन के बारे मताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने डिलीट फोटो को रिकवर कर सकती है जी आँ दोस्तों यह 100% सही है आपने बहुत सारे अप्लिकेशन को देखा होगा प्ले इस्टोर में जो फोटो को रिकवर नहीं कर पाती है लेकिन दोस्तों यह अप्लिकेशन 100% वर करती है आप जब मैं इसको यूज किया ना तो मैं चौक गया मैं देखा अरे यार जो मैं फोटो को डिलीट किया था हुआ सारे फोटो आ गए थे इसके वज़े से मैं वीडियो बना रहा हूंने तो वीडियो में नहीं बनाता तो दोस्तों चलिए वीडियो सुरू करते हैं और इस अप्लिकेशन के बारे में पूरा डीटेल से जान लेती हैं लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ प्लीज एर वीडियो को लाइक कर देना आप लाइक नहीं करते हो भूल जाते हो और हाँ दोस्तों वीडियो को लासक देखिए और आप इस अप्लिकेशन को यूज कीजिए अगर आपको लगता है कि कहीं पर भी फेक है मैं फेक आपको बताया हूँ तो वीडियो को आप dislike कर सकते हैं ने तो like कर दीजिए आप भूल जाते हैं ठीक है उसके बाद में आपको एक काम करना है चैनल को subscribe कर देना है और आपको इस घंट्यू को दबा के on कर देना है ता कि जैसे मैं कोई नई वीडियो डालूँ सबसे पहले आप देख पाएं तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और हाँ अगर आपको कुछ कहना इस application के बारे में तो आप comment के माध्यम से हमको बता सकते हैं कह सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक application को install करना पड़ेगा तो आप देख सकते हैं कि application यहाँ पे है इसका link माँ आपको वीडियो की description ने देदूँगा आप जाके वहाँ सिस application को install कर सकते हैं ठीक है तो अभी है यह एक नए application माँ आपको दिखा देता हूँ आप देख सकते हैं कि सिर्फ ती लोगों ने इसको rating किया वह भी 5 star का और इसको सिर्फ 1000 लोगों ने डाउनलोड किया है तो चली मैं इसको open कर लेता हूँ तो जैसे आप इसको open करेंगे आपको यहाँ पे scan का option आजाएगा tap to scan का तो आपको इस पे click करना है जैसे आप click करेंगे आपको allow करने के लिए बोलेगा तो आपको allow कर देना है अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे phone में जितना सारा photo delete हुआ था सारे के सारे photo को require कर रहा है आप देख सकते हैं 10,000, 11,000, 12,000 मेरे phone में बहुत सारे photo हैं जिसको मैं delete कर दिया था आप देख सकते हैं 17,000, 25,000 दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरे phone में कुल 26,640 photo थे जो require हो चुके हैं ठीक है अब आप अपने सारे photo को select करके या तो आप एक एक photo को select करके require कर सकते हैं यानि आप उसको save कर सकते हैं ठीक है तो आपको scroll करना है और आपको अपने photo को select करना है ठीक है तो फिलाल मैं आपको एस सारा photo नहीं दिखा सकता क्योंकि यार ये मेरा private photo है तो आपको मैं आपको यहां दिखा देता हूँ यहां मैं आपको show कर देता हूँ आप देख सकते हैं आपको simply select करना है ठीक है आपको simply select करना है आप किस photo को recover करना चाहते है ठीक है उपर मैं आपको नहीं दिखा है कि क्यों वा सारा मेरा private photo था तो आप देख सकते हैं कि मैं बहुत सारे photo को select कर लिया हूँ अगर आप सबी photo को select करना चाहते हैं तो आप select all कर सकते हैं अगर आप इतने ही photo को recover करना चाहते हैं तो आपको restore पर click कर देना है तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा photo था restore हो चुका है ठीक है आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा photo आ चुका है अब आप इसको देख सकती है इस सारे फोटो को मैं पहले से डिलीट कर चुका हूँ आप देख सकते हैं इस जो फोटो मैं इसको पहले डिलीट कर चुका हूँ लेकिन मैं इसको रिकवर कर लिया हूँ ठीक है उसी तरह दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारे फोटो मिल जाएंगे जिसको अगर आप रिकवर करना चाहते हैं तो आप रिकवर कर सकते हैं लेकिन जो भी आपके फोन से सारे फोटो डिलीट हुए हैं सारे के सारे फोटो आ जाएंगे ठीक है आपको simply select करना है जैसे आप restore पे click करेंगे यहाँ पे add आएगी तो आपको add को cut कर देना है आप देख सकते हैं कि जो हमने photo को restore किया था वो हमारा photo आ चुका है ठीक है आप देख सकते हैं तो दोस्तों काफी कमाल के application है काफी अच्छे से work करती है तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि इस application को कैसे use करना है तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगाओ तो प्लीज यह वीडियो को like कर देना अगर आपको इसी तरह की नहीं वीडियो देखनी है तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना आपने हमारे वीडियो को यहां तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत देल से धन्यवाद